ओके, सो जिन लोगों की बैक अच्छे से विड्थ नहीं पकड़ रही है और अच्छे से डैमेज नहीं मिल रहा है तो मैंने आपके लिए एक वर्कआउट डिज़ाइन किया है, आप इसे करके देखिए। सबसे पहले तो आपको standing cable rope lat push down exercise करनी है। ये आप रोप से भी कर सकते हो और वी शेप हैंडल से भी कर सकते हो। बेसिकली वो ट्राइसेप के लिए हैंडल होता है, बाइसेप्स के लिए भी एक्सरसाइज कर सकते हो उस पर। वो इसलिए हैंडल ले रहा हूँ क्योंकि ये हिलता नहीं है। रोप एक्चुअल में अपनी जगह से हिलती है बार बार, जिससे कि मुझे एक स्ट्रेच और कॉन्ट्रैक्शन करने पर बेसिकली अपने लेट्स पर मुझे प्रॉब्लम आती है, इसलिए आप इस हैंडल का भी यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं हम अपने सेकंड एक्सरसाइज की, जो कि है डंबल पुलोवर का एक वेरिएशन बोल सकते हो आप। एक्चुअल में क्या होता है कि बहुत से लोगों को डंबल पुलोवर सूट नहीं करता है कमर की वजह से, या बहुत सी ऐसी चीज़ें पोजीशन नहीं बन पाती जिसकी वजह से आप उसे स्ट्रेच और कॉन्ट्रैक्शन नहीं कर पाते हो उस एक्सरसाइज में। तो आप इस तरीके से डबल टी हैंडल लगाकर केबल मशीन पर कर सकते हो। और इससे रिलेटेड मैंने एक अलग से वीडियो बना दी है जिसमें इस एक्सरसाइज को अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। अब बात करते हैं हम अपने थर्ड एक्सरसाइज की, जो कि है कि चिनअप्स एक्सरसाइज। एक्चुअल में इस एक्सरसाइज को आप ज़रूर इन्वॉल्व करना अपनी बैक की एक्सरसाइज में। एक्चुअल मैंने इस वर्कआउट में पुलअप्स तो रखे ही नहीं है because of उसमें बहुत ज़्यादा बहुत से लोगों को स्ट्रगल करना पड़ता है मसल माइंड कनेक्शन बनाने में और ऊपर उठने में भी, तो आप उसकी जगह चिनअप्स का यूज़ कर सकते हो और इसमें भी आपके अच्छे से बैक के मैक्सिमम मसल्स हिट हो जाते हैं। और इसमें आप देख सकते हो मैं लास्ट में जब थक गया हूँ तो अपने पाँव को ऊपर रख कर भी एक्स्ट्रा डैमेज कर पा रहा हूँ अपने मसल्स को, क्योंकि मेरा मसल एक्टिवेट है ऑलरेडी। तो आप भी इस ट्रिक को यूज़ कर सकते हो। लास्ट में कुछ आप इस तरीके से भी फ्रंट लेट स्प्रेड पोज दे सकते हो। ओके, एक बैक की विड्थ को चौड़ाने के लिए, एक बैक को अच्छे से खोलने के लिए। और अब हम बात करते हैं बैक की अपने चौथी एक्सरसाइज के बारे में, फोर्थ एक्सरसाइज, जो कि हमारी न्यूट्रल ग्रिप पुलअप्स कुछ इस तरीके से आपको करनी है। और लास्ट में आप अपने पाँव का भी कुछ इस तरीके से सपोर्ट ले सकते हो और लास्ट में आप इसे स्ट्रेच भी करना मत भूलना। अब हम बात करेंगे अपनी फिफ्थ एक्सरसाइज के बारे में, जो कि हम डंबल से अपने लेट्स मसल को हिट करेंगे। अब इसमें आपको करना क्या है, थोड़ा सा तिरछा पकड़ना है कुछ इस तरीके से डंबल। और इसका पकड़ने का एक रीज़न है क्योंकि आप अपने मसल को, अपने लेट्स मसल को अंदर से स्ट्रेच कर पाओगे, ये कॉन्ट्रैक्ट कर पाओगे। कहाँ पर, जो कि आपकी स्पाइन की टी सेवन और टी ट्वेल्व बोन है, वहाँ पर उन लाइंस में आप अपने मसल को अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट कर पाओगे। एक्चुअल में होता क्या है, जब भी हम इस एक्सरसाइज को करते हैं तो बहुत से लोग डंबल को सीधा रखते हैं, तो डंबल को सीधा रखने की वजह से जो कॉन्ट्रैक्शन आना चाहिए वो अच्छे से नहीं आ पाता है, मैंने महसूस किया है। अगर आपको आ पाता है तो आप उस तरीके से कर सकते हो, बट अगर जिन लोगों को नहीं आ पाता है वो इस वेरिएशन को ज़रूर ट्राई करके देखें। ओके, अब हम बात करते हैं अपने सिक्स्थ एक्सरसाइज के बारे में, जो कि है बेंड ओवर रोइंग, और जो कि आपको स्मिथ मशीन पर करना है कुछ इस तरीके से, क्योंकि जब भी आप इस एक्सरसाइज को करोगे तो अपने मसल को पहले टाइट करना है, शोल्डर को एक रोटेट करके पूरे बैक के मसल को टाइट करके आपको इसको पुल करना है। अब यहाँ पर बहुत से लोग ये बोलेंगे कि भैया हम इस एक्सरसाइज को परफॉर्म नहीं कर पाते हैं तो इसका कोई सब्स्टिट्यूट है? हाँ बिल्कुल है, वो आप केबल मशीन पर कर सकते हो या सीटेड रोइंग जो मशीन होती है उस पर कर सकते हो, प्रोनेटेड ग्रिप पकड़ के वाइड हैंडल से। और ऐसे कुछ लोग हैं जिनकी स्पाइन डैमेज है, उनके लिए मैंने एक बैक की एक्सरसाइज से रिलेटेड एक बढ़िया वीडियो बनाई है, आप प्लीज़ उसे देखिए। और जब आप उसे देखोगे तो आपको बहुत कुछ समझ में आने वाला है कि किस तरीके से अपने स्पाइन के पेन से आपको डील करना है एक्सरसाइज करते वक्त। और जितनी मैं आपको लिंक्स बता रहा हूँ सब कुछ आपको कमेंट सेक्शन के टॉप पर मिलने वाला है। एक और रिपीट कर रहा हूँ, कमेंट सेक्शन के टॉप पर। अब बात करते हैं वो अपने सेवेंथ एक्सरसाइज के बारे में, जो कि है आपके ट्रपीजियस मसल्स के बारे में। और एक और लैंग्वेज में इसे बोलते हैं, कॉल आउट करते हैं आपके कॉलर मसल। आपको कुछ इस तरीके से सुपिनेटेड ग्रिप पकड़कर इस एक्सरसाइज को परफॉर्म करना है। और इसमें आपको ध्यान ये रहे कि जिस तरीके से मेरी जो नेक है, गर्दन है, एक कछुए की तरह आगे रखनी है, लाइक अ टर्टल। और लास्ट में आपको कुछ इस तरीके से पोज भी करना है जिससे कि आप अपने ट्रैप्स मसल को अच्छे से स्ट्रेच कर पाओ। और हाँ, ध्यान रहे, बहुत से लोगों को अगर सुपिनेटेड ग्रिप सूट नहीं कर रही है तो आप उसे प्रोनेटेड कर सकते हो। कैसे? बस इसकी जस्ट अपोजिट ग्रिप रहती है, उसे हम प्रोनेटेड ग्रिप कहते हैं। आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा तीनों ग्रिप्स के बारे में। ओके, अब हम बात करते हैं एक मेन पॉइंट के बारे में। एक्चुअल में हम अपने मसल में अच्छा खासा डैमेज तो ले लेते हैं कॉन्ट्रैक्ट और स्ट्रेच करके, लेकिन इसके बाद भी आप विड्थ नहीं पकड़ पाते हो because of जब आप एक्सरसाइज कर रहे हो तो कुछ कमी रह जाती है आपके स्ट्रेचेस से रिलेटेड, और उस कमी को हम यहाँ पर पूरा करेंगे। आपको कुछ इस तरीके से डबल डी हैंडल से और साथ में प्रोनेटेड ग्रिप पकड़ के फ्लैट रॉड से कुछ इस तरीके से होल्ड करना है अपनी बैक को। ओके, बैक के मसल को प्रॉपर तरीके से स्ट्रेच करते हुए, और इसे आप 25 25 सेकेंड्स होल्ड करना है दोनों हैंडलों से, कुछ तीन से लेके चार सेट, मैक्सिमम पाँच सेट, इससे ज़्यादा नहीं। और इसके बाद एक और फ़ायदा ये होगा कि आप अपने मसल में एक स्ट्रेच वाला डैमेज तो महसूस करोगे ही, साथ में जो आपकी मसल ड्यूरिंग एक्सरसाइज टायर्ड हो चुकी थी, यानी कि एक थक चुकी थी, एक अकड़ी हुई महसूस कर रही थी, वो भी इधर रिलैक्स हो जाएगी। सो आपको ये मेरा वर्कआउट ट्राई करना है। I hope आपको ये रिजल्ट देगा और साथ में पसंद आएगा। बाय।